नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का acchi tips यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी दुख जीवन में कभी दस्तक नहीं देगा। बस आचार्य चाणक्य की ये पांच बातें दिमाग में बैठा लें। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। इस दुनिया में कोई घर ऐसा नहीं जिस पर कोई कलंक न हो। यहाँ कौन ऐसा है जो किसी रोग या दुख से मुक्त है? सुख सदा के लिए किसके पास रहता है? ये अनमोल वचन आचार्य चाणक्य के हैं। उनके इस वाक्य से आप भी रिलेट कर सकते हैं। सुख और दुख दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू होते हैं। ये समय समय पर आते जाते रहते हैं। इस दुनिया में शायद ही कोई ऐसा शख्स होगा जिसने दुख का मुंह नहीं देखा है। आचार्य चाणक्य भी ये बात अच्छे से जानते थे। आचरण से खत्म हो सकता है हर दुख। आचार्य चाणक्य का यह भी मानना था कि इंसान चाहे तो अपने आचरण में बदलाव कर हर तरह की परेशानियों को जिंदगी में आने से रोक सकता है। आचरण को सही रख दुख को काफी हद तक कम किया जा सकता है। इस संबंध में आचार्य ने अपने ग्रंथ chanakya niti में विस्तार से बताया है। ऐसे में आज हम आपको आचार्य चाणक्य की कही फाइव खास बातें बताने जा रहे हैं। यदि आपने उनकी इन बातों को अच्छे से समझ लिया तो दुख आपके जीवन में आसानी से दस्तक नहीं दे पाएगा। दुख को रोकती है आचार्य चाणक्य की ये पांच बातें। नंबर एक, आचार्य चाणक्य के मुताबिक इंसान के कुल की इज्जत उसके आचरण से होती है। बोलचाल के द्वारा उसके देश की प्रतिष्ठा बढ़ती है। प्रेम से जिंदगी में मान सम्मान में वृद्धि होती है। वहीं भोजन से शरीर का बल बढ़ता है। ऐसे में इंसान को इन सभी चीजों को हमेशा दिमाग में रखना चाहिए और इसके अनुसार ही अपने आचरण और व्यवहार में परिवर्तन लाना चाहिए। नंबर दो, आचार्य चाणक्य कहते हैं कि परोपकार और तप से आपको पुण्य तुरंत मिल जाता है, लेकिन यहाँ इस बात का ख्याल रखें कि यह दान किसी सुपात्र, योग्य या जरूरतमंद को ही मिले। सुपात्र को किए दान से दूसरों का भी लाभ होता है। इस तरह का पुण्य आपके साथ लंबे समय तक रहता है, इसलिए जब भी दान करें तो किसी सुपात्र को ही करें। नंबर तीन, आचार्य चाणक्य के अनुसार जो शख्स जन्म से अंधा है वह अपनी मजबूरी के चलते देख नहीं पाता है, लेकिन जो इंसान वासना के अधीन है, अहंकारी है और पैसों के पीछे भागता है, वह खुद को ही अंधा बना लेता है। इस तरह के लोग जो भी कार्य करें उन्हें पाप दिखाई नहीं देता है।
ऐसे में हमें खुद को इन भावों से बचाकर रखना चाहिए। नंबर चार, आचार्य चाणक्य कहते हैं कि यदि आप किसी लालची को संतुष्ट करना चाहते हैं तो उसे भेंट दे। कठोर व्यक्ति को संतुष्ट करने के लिए उसके हाथ जोड़े। मूर्ख को संतुष्ट करना है तो उसे सम्मान दे। वहीं विद्वान को संतुष्ट करने के लिए हमेशा सच बोले। नंबर पाँच, आचार्य चाणक्य की माने तो हाथों की शोभा गहनों से नहीं, दान देने से होती है। निर्मलता जल से नहाने से आती है, न कि चंदन का लेप लगाने से। व्यक्ति भोजन खिलाने से नहीं, बल्कि सम्मान देने से संतुष्ट होता है। खुद को सजाने से बुद्धि नहीं मिलती, इसलिए आपको आध्यात्मिक ज्ञान को जगाना पड़ता है। यदि आपने आचार्य चाणक्य की ये पांच बातें गांठ बांध ली तो दुख आपके जीवन में प्रवेश नहीं कर पाएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। कृपया वीडियो को एक छोटा सा लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।